संबल में रेल महकमे पर जुर्माना लगा है मनमाने तरीके से निर्धारित इस्टेशन से पहले ही ट्रेन को रोक लेने पर उब्रोकता फोरम ने रेल महकमे पर 13500 रुपे का जुर्माना लगाया मामले का एक और खास पहलू है जिसमें बादी को मिर्ध्यू उपरांत नियाय मिला है पूरा मामला संबल जनपत के कस्पा चंदोसी का है जहां अधिवक्ते शामलाल बश 2020 में ट्रेन से चंदोसी से तद कालीन इलाबाद गए थे वापस भी ट्रेन से चंदोसी लोट रहे थे परिवार के अनुसार रेल महक्मे ने ट्रेन को अलिगड में ही कैंसिल कर वहीं रोक लिया पीजी साधन से वे चंदोसी पहुँचे जहां रेल भी स्टेशन पर टिकट वापस करने गए जिसे रेल कर्मी ने वापस नहीं किया जिसके बाद उन्होंने उभोक्ता फारम में बाद दायर किया इस बीच कोरोना से उनकी मिल्टियों हो गई 30 नवंबर को उभोक्ता फारम ने किराय के 3500 रुपे 5000 मानसिक परेशानी और 5000 रुपे केस का खर्च देने का रेल में को आदेश दिया है अधिवक्ता ने रेल विबाग से केस को जीत लिया मगर उनकी अप कोर सब्सक्राइब में इलाबाद गए थे इलाबाद से लौट से समय अलीगर इस्टीशन पर रेल विबाग ने उन्हें उतार दिया और यह कह दिया कि ट्रेंड आगे चणूजी और नहीं जाए उन्होंने उतको यत्तरा अनित साथनों से पूर्ण किया इसके तंबन में वो अपने टिकेट को बापिस किया लेकिन उन्होंने कोई बात नहीं सुनी और उसके लिए उन्होंने अपना एक परबाद जिलाब बुगत आयुग में प्रस्तुत किया इसी द्वरान कोरोना में उनकी दैथ हो गई कि उद्वक्त आयुग ने दौन पक्षों को सुनने के बाद या अपना निड़न सुनाया कि 3500 रुपए बैप परबाद बैगे जहां से उन्होंने यात्रा किया उसके तता पांच यह रुपए मांतिक छतिपूर्द्य पांच यह रुपए मुगतमा लड़ा रहे हैं दो म